तो दोस्तों मैं हुए आप देखरें मेरे यूटूब चानल एजे इन्पू तो आज की इस वीडियो में हम एक देखेंगे कि रियलमी 7i का चार्जिंग डाटा चार्जिंग लाइन हम आज इस वीडियो में देखेंगे तो सबसे पहले हम इसका जो सिप्यू लगा हुआ है यह देखेंगे कंपोनेंट नेम पर जाते तो हमें किसी भी आएसी का नाम पता नहीं होता तो कंपोनेंट नेम यह एक ओप्चन दिया हुआ है वहाँ पर जाकर हम आए सी का नाम से रिझा वाइस देख सकते हैं उसका नंबर स्टे सकते हैं तो HOW यहां पर कंपोनेट प्र जाकर यह हम को क्सिप्यू लगा हुआ है और सकी एमेंसी भी तो इस तरह से हमारे см four two five zero अमारा क्इबंब लगा हुआ है तो इस तरह से यहां पर चार्जिंग डाटा, चार्जिंग आईसी, पीमाई, ओन आप सीच, इस तरह से यहां पर यह नाम दिये हुए है, तो इस तरह से किसी भी भायू को यह पता नहीं होता तो, यहां पर कॉंपोनेंट नेम पर जाकर आप पता नगा सकते हैं, तो इस तरह से हमारी चार्जिंग कनीक्शन यहां से हमारे एक USB clean दोनों आती है और हमारे dmdpb पर लाइन, यहां से ही हमारी चार्जिंग आईसरी पर इं पूख हो रही है, तो इस तरह सी हमारा जो red wire दिख रही है, red line दिख रही है, यह हमारा USB clean फ्सके लाइन है, तो यह हमारा एक IC लगकर है हमारी charging IC पर जा रही है तो वो IC कौन सा है आप comment box में comment करना उस IC का नाम एक छोटी से IC होती है वो हम bypass भी कर सकते उस IC का नाम आपको पता हो तो comment box में comment करना तो यह IC हमारा bypass को जाता है तो इस तरह से इस IC से यहाँ पर एक IC लबकर यहाँ पर इन्पुट हो रही है तो यह हमारा IC का नाम हमें नहीं पता तो हम component name पर जा कर हम देखेंगे की यह हमारा charging smb है हमारा charging IC है तो इस तरह से हम कॉंपोनेंट में नेम पर जाकर हम चेक कर सकते कौन सा है तो यहां पर चारिजिंग आईसी से आउटपुट होकर यह हमारे पाउर आईसी पर मतलब पियामाई 6232 पियामाई 6232 902 पियामाई पर इस तरह से हें अमारे तो इस तरह से आउटपुट हो रही है तो यहां से सब विपयाच नाट जा रहे तो इस तरह से हमारे चारिजिंग का सेक्शन होता है तो हम कहाँ पर बाइपास कर रहे है कौन सा IC बाइपास होता है और यह लाइन आप देख रहे है शिरिफ एक ही IC यहाँ पर चार्जिंग में बाइपास हो सकता है वो आप कमेंट वक्त हैं उसका नाम कमेंट करना तू इस तरह से हमारा चार्जिंग का सेक्षन पोता है तो यह वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करो शेर करो और जो भी नए तो प्लीज इस चैनल को शेर करो और वीडियो अच्छा लगा तो कमेंट वक्त में कमेंट जरो करना ठैंक यू